शिक्षा वो मंदिर है जिसकी दर्शन एक बार हो जाए तो वहाँ से कोई खाली हाथ लौटता नहीं है। आज हम आपको मिलवाएंगे बेगुसराय के सबसे प्रसिद्ध स्कूल BRDAV के प्रिंसिपल के के सिन्हा जी से। तो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है के वी स्टूडियो में। तो सर, हम जानना चाहेंगे कि आपका स्टूडेंट लाइफ से जो प्रिंसिपल तक का जर्नी था वो कैसा था?
गया का निवासी हूँ। तो गया में प्रसिद्ध school theosophical model high school था। तो मॉडल स्कूल का मैं विद्यार्थी रहा। वो इंग्लिश मीडियम स्कूल कहा जाता था। तो बचपन से बहुत अच्छा वहाँ पर एक माहौल मिला सीखने का, पढ़ने का। मिडिल स्कूल में आया तो वहाँ पर बुनाई करना सीखा, तो वो भी सीखने का मौका मिला, एक स्किल डेवलपमेंट हुआ। तो सिक्स सेवन तक वो चला। सेवेंथ क्लास के बाद फिर हायर हाई स्कूल में आ गया, एट क्लास में, उसी कैंपस में। तो वहाँ से फिर हमारी शिक्षा दीक्षा डिफरेंट हुई और साइंस स्ट्रीम हमने सेलेक्ट कर लिया। मैट्रिक के बाद फिर हम लोग इंटरमीडिएट में आए तो वहीं मगध यूनिवर्सिटी के अंडर में कॉलेज में हमने किया। आ,
तो कभी आपने सोचा था कि आप स्टूडेंट लाइफ लाइफ से आप प्रिंसिपल बनेंगे?
नहीं, देखिए, शुरुआत में तो ये था कि क्रेज़ था उस समय इंजीनियरिंग का, आज भी है, तो इंजीनियर बनने का क्रेज़ था। लेकिन कुछ जो डेविएशन हमारे आए, वो डेविएशन इंटरमीडिएट में जब पढ़ रहा था तो उस समय केमिस्ट्री की ओर बहुत ज़्यादा आ गया। उसके बाद चला आया, ग्रेजुएशन करने लगा, तो ग्रेजुएशन हुआ, ऑनर्स की, केमिस्ट्री ऑनर्स किया, फिर उसके बाद मास्टर्स किए। मास्टर्स किए तब तक फिर बिहार का थोड़ा सा उस समय माहौल गड़बड़ हो गया था, फिर जॉब वगैरह के लिए परेशानी होने लगी थी। तो फिर हम लोगों ने देखा कि अब आगे शायद बहुत बढ़िया ब्राइट उसमें फ्यूचर यहाँ बिहार में नहीं मिलेगा। और ये सब पढ़ते पढ़ते एक पढ़ाने का जो है मन में उल्लास हुआ और पढ़ाने के प्रति झुकाव हुआ। हमारे फादर भी टीचर थे, तो वो एक इनहेरिटेंस भी था। तो इस तरीके से फिर मैंने डीएवी स्कूल ज्वाइन किया। डीएवी स्कूल ज्वाइन किया तो एज ए टीचर, लेकिन उस समय तक ये डिसाइडेड नहीं था कि I I have to continue, वो डिसाइडेड नहीं था। In the on the way चलो इसके भी टेस्ट कर लेते हैं, बीएड वगैरह कर लिया था तो इससे हो गया।
तो पहली बार आप प्रिंसिपल किस स्कूल के बने?
पहली बार हमें प्रिंसिपल बना, मैं एक्चुअल प्रिंसिपल के रूप में जब आया तो मुझे चित्रा भेजा गया पहले हेड के रूप में, इंचार्ज के रूप में।
इंचार्ज के रूप
हाँ, देवघर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, कोलियरी है चित्रा माइंस, वहाँ पर एक नया स्कूल खोला गया था, तो वहाँ हमें उसको लुक आफ्टर करने भेजा गया था। लेकिन फ्री फुल फ्लेजेड हेडमास्टर के रूप में जब प्रिंसिपल के रूप में अलग अलग स्टेजेज हैं, जब मैं आया तो सासाराम मुझे मिला। तो फाइव इयर्स वहाँ रहने के बाद वहाँ एक अच्छा सा माहौल बना और फिर सीबीएसई के भी बहुत सारे असाइनमेंट्स मुझे मिलते रहे। बाद में सीबीएसई ने सिटी कोऑर्डिनेटर बनाया भागलपुर में। सिटी कोऑर्डिनेटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं उनके एग्ज़ाम्स के सेंटर वगैरह कैसे बनेंगे, कहाँ बनेंगे, क्या होगा, और एग्ज़ाम से रिलेटेड और ऐसे भी सीबीएसई के जो दूसरे एक्टिविटीज़ होते हैं उन सब में भी सिटी कोऑर्डिनेटर की आवश्यकता पड़ती है। तो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ मैं वहाँ पर काम करने लगा। फिर वहाँ से मैनेजमेंट ने कहा कि अब आप BRDAV को जाओ और वहाँ से ही अब आपका ये होगा। तो उतने डिस्ट्रिक्ट्स के साथ बांका में एक नया स्कूल वहाँ डाला था और एक सुल्तानगंज में नए नया स्कूल बनाया, तो एलेवन स्कूल्स वहाँ पर हो गए थे। फिर हमें मिला जब बेगुसराय, तो यहाँ थ्री स्कूल्स थे, तो बेगुसराय भी उसमें ऐड हो गया। तो एलेवन उधर प्लस बेगुसराय फोर्टीन स्कूल्स आज के डेट में हैं जिनको लुक आफ्टर करना है उनके।
फोर्टीन स्कूल आप लुक आफ्टर कर।
फोर्टीन, हाँ हाँ। और इस स्कूल में प्रिंसिपलशिप के साथ साथ रीजनल ऑफिसर के रूप में काम कर रहा हूँ।
तो यहाँ पे आपको और जो पुराने स्कूल में आप थे तो यहाँ और यहाँ दोनों में अंतर आपको क्या दिखा?
हम्म। देखिए, पुराने स्कूल्स में जैसे अब गया से अगर हम स्टार्ट करें तो वहाँ भी स्कूल उस समय इंसेप्शन स्टेज में था, जो शुरुआत हुआ था दो साल पहले, अब उस आगे बढ़ रहा था। तो वहाँ जो भी कुछ हुआ वहाँ पर हम लोगों ने जो अपने एफर्ट्स लगाए उस एफर्ट्स से वो बन के एक लेवल को पकड़ा, स्कूल नेम फेम उनका भी हो गया। फिर वहाँ से जब मैं चित्रा गया तो वहाँ पर डेढ़ दो साल रहा। दो साल के बाद फिर मैं ऊर्जा नगर चला आया था। तो वहाँ पर दो साल लुक आफ्टर हमने किया। जस्ट इनिशियल स्टेज में स्कूल खोला गया था, अभी क्वार्टर्स वगैरह में रूम मिला था कि इसी में स्कूल अभी चलाइए, बिल्डिंग अभी बनेगी। जो प्रोजेक्ट है तो प्रोजेक्ट का अपना प्रोसेस होता है, वो भी प्रोजेक्ट स्कूल है ई सी एल का, चित्रा माइंस कोलियरी का, तो उसका एक प्रोजेक्ट स्कूल था।
चित्रा माइंस स्कूल
तो वहाँ पर का कल्चर अलग था। तो उस कल्चर में जब वहाँ गए तो वहाँ पर जो देखने को मिला तो वहाँ बच्चे नए आ रहे थे, ठीक है, प्रोजेक्ट में ऑफिसर्स भी हैं और दूसरे भी एम्प्लॉयज़ हैं, उसके अलावा लोकल जेंटी है। तो कोलियरी कोलफील्ड का जो एक अपना माहौल होता है वो डिफरेंट होता है। और जब आप आईओसी में आते हैं तो आईओसी का माहौल एक डिफरेंट होता है।
डिफरेंट होता
तो वहाँ पर से फिर मैं ऊर्जा नगर आ गया, तो दोनों कोलियरी था, लेकिन ऊर्जा नगर प्रोजेक्ट जो है वो एडवांस्ड प्रोजेक्ट था और वहाँ पर कॉलोनी जो है सेपरेट बनाया हुआ था कोलियरी से छः फीट छः किलोमीटर की दूरी पे। तो सिक्स किलोमीटर की दूरी पे जब बना हुआ कॉलोनी है और उस कॉलोनी में रहने वाले बच्चे हैं और प्लस जो आसपास के इलाके के बच्चे हैं वो आते हैं पढ़ने के लिए, तो वहाँ भी एक कल्चर जो है इम्प्रूव किया हुआ मिला। गया का तो अपना रिच कल्चर है, उसका तो बात ही अलग थी, लेकिन जब कोलियरी में गए तो बहुत इंटीरियर था वो। वहाँ तो बाहर गाड़ी पकड़ने के लिए भी पहले सिक्स किलोमीटर रोड पे चल के तब आपको जाना है, कोई कम्युनिकेशन नहीं था, टेलीफोन नहीं था। ऊर्जा नगर आया था तो उस समय भी टेलीफोन की बहुत परेशानी थी, घंटों घंटों कोशिश किया जाता था तब जाके एक फ़ोन घर पे लगता था, और उस समय लैंडलाइन हुआ करता था, एसटीडी कॉल लगाने में घंटों घंटों का समय लगता था, बहुत पुअर वहाँ पर ये था, तो वो कनेक्टिविटी भी नहीं थी। तो वहाँ से एडवांस कुछ बेटर कल्चर यहाँ था। फिर सासाराम जब आया तो सासाराम में वहाँ सारा कुछ खुद से डेवलप किया, तो पूरा का पूरा चीज़ जो है सो अपने ही तरीके का रहा। तो वहाँ का एक अलग एक्सपीरियंस हुआ कि कैसे क्रिएशन होता है, कैसे बनाया जाता है, टीचर्स को कैसे ग्रूम कर सकते हैं, बच्चों को कैसे ग्रूम कर सकते हैं और बच्चों के अंदर कौन सी गुण डालने चाहिए, क्या होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। तो वो सब चीज़ों का वहाँ पर जितना जो एक्सपीरियंस था उस एक्सपीरियंस को वहाँ पर हमने यूज़ किया। और हर समय एक हॉबी है कि नई चीज़ों को एक्सप्लोर करते रहना, तो मैं एक्सप्लोर करता रहा।
एक्सप्लोर करना।
कंप्यूटर के क्षेत्र में मुझे कोई भी जानकारी नहीं थी, लेकिन जब मैं, मैं सासाराम आया तो हमारे एक कंप्यूटर टीचर को मैंने कहा कि भाई मेरे मुझे कुछ थोड़ा सा बता दो, आ, इसको कैसे चलाते हैं।
तो एक लैपटॉप लिया था उस समय, तो उस लैपटॉप पर हमने कहा कि ले तो लिया, अब चलाएंगे कैसे इसको। तभी उसने बताया। फिर उसने हमने कहा कि देखो ये एक्सेल सीट है, इसमें फार्मूला कैसे लिखते हैं ये थोड़ा सा बता दो। फिर क्या सर क्या काम करना है, हम कुछ सोच रहे हैं बनाने के लिए। फिर मैंने बैठे बैठे उसमें जब उसने शुरुआत की चीज़ों को बता दिया कि ऐसे ऐसे करके लॉजिक करते हैं, बस उसके बाद सारा लॉजिक फिर अपने मन से करना शुरू किया। और करते हुए एक इतना सारा बड़ा सा वर्कबुक उसका तैयार कर दिया जिसमें पूरे स्कूल के रिज़ल्ट को कंप्यूट हम आसानी से कर सकते थे। केवल डेटा एंट्री करनी है, सारा चीज़ अपने आप बन के तैयार हो गया। सारा लिंक कैसे होगा, क्या होगा, पूरा एक बढ़िया सा एक्सेल में वो प्रोजेक्ट तैयार कर दिया।
प्रोजेक्ट हो गया।
तो ये इंटरेस्ट की बात होती है।
आज के तुलना में जो स्टूडेंट हैं और आपके ज़माने में स्टूडेंट है, इसमें क्या फ़र्क है आपको?
करिए। देखिए, हमारे ज़माने में आज के जो बच्चे हैं उनके अंदर चूँकि मेंटल ग्रोथ ज़्यादा हुआ सबका, फिजिकल एक्टिविटीज़ कमती गई और मेंटल वर्क ज़्यादा हम करते हैं।
हम्म। कमती गई,
तो नेचुरल है कि नेक्स्ट जनरेशन जो होगा उसके अंदर इंटेलिजेंस ज़्यादा होगा, तो आईक्यू उसका ज़्यादा है।
लेकिन फिजिकल
हमारे ज़माने में जो चीज़ हम कॉलेज में आके सीख रहे थे वो बच्चे सेवन एट में जान जाते हैं।
सेवन एट में ज़्यादा सीख
तो ये जो गैप हुआ ये काफ़ी बड़ा जनरेशन गैप है। और आज के बच्चे जो हैं उनको चूँकि इतना तरह का इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के माध्यम से, आ, मीडिया के माध्यम से और दूसरे जितने भी इलेक्ट्रॉनिक हो, चाहे वो इंटरनेट हो, चाहे जैसे भी हो, हर जगह से इतने तरह का इंफॉर्मेशन उनको मिलते हैं कि वे जो चीज़ हम पढ़ाने जा रहे हैं या बताने जा रहे हैं उसके बारे में कुछ ना कुछ जानकारी उनको रहती है, वो नया नहीं है उनके लिए। हाँ, उसका डेप्थ नहीं है। क्लास में हम जब पढ़ाएंगे तो उसका डेप्थ होगा, तो डेप्थ में वहाँ जाएंगे, लेकिन एलिमेंट्री नॉलेज है।
डेफिनेट
हमारे ज़माने में जो पढ़ने के लिए सामने चीज़ें आती थी तो सिर्फ बुक्स था, तो जो बुक्स पहले से आगे पढ़ आगे बढ़ के पढ़ रहा है उसको कुछ नॉलेज हुआ करता था कि आने वाला टॉपिक ये है तो उस टॉपिक के बारे में कुछ जानकारी हो। उसके अगर प्लानिंग में वो है कि हम स्कूल जाने के पहले आ, कुछ पढ़ लेंगे इस चैप्टर को, आज ये चैप्टर शुरू होने वाला है तो थोड़ा वो क्वेश्चन करने में आसानी होगी। प्लस नए ज़माने में क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, टेक्नोलॉजिकल जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो क्या है, उस टेक्नोलॉजी को ब्लेंड करके ही हमें कुछ करना चाहिए, ये एसेंशियल है। इन चीज़ों के लिए भी हमें सोचने की ज़रूरत है एज ए पेरेंट। डीएवी संस्थाएं ऐसी संस्थाएं हैं जो कल्चर के, इंडियन कल्चर को साथ लेके चलती है, वेदों के ऊपर आधारित है। वैदिक जो इंस्ट्रक्शंस हैं, जो वैदिक नॉलेज है, उसको साथ में लेके वो हमारा मूल है और उस मूल पर आधारित हम मानव बनाने के लिए शिक्षा देते हैं, केवल पुस्तकों की शिक्षा नहीं देते।
मूल नहीं देते हैं।
उसके साथ साथ उनमें ह्यूमैनिटी कैसे डेवलप हो, ये उनको दिया जाता है। कल्चर के साथ साथ आप मॉडर्निटी में जाएं तो जैसे आप कहते हैं DAV, Dayanand Anglo वैदिक, तो एक तरफ महर्षि दयानंद हैं जिन्होंने संभाल रखा है, महर्षि के ने अपना कल्चर दिया, अपने विचार दिए और उससे एक इतना बड़ा समाज तैयार हो गया और इतनी तरह कुरीतियों का उन्होंने खंडन किया और उसको दूर करवाया।
Anglo वैदिक विचार दिए,
समाज से बहुत सारी चीज़ें जो उस समय व्याप्त थी, उन कुरीतियों के अगेंस्ट उन्होंने बहुत बड़ा स्टेप्स लिया और साथ ही स्त्री शिक्षा को बढ़ावा दिया।
स्टेप्स लिए। कोविड में क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी स्कूल की बढ़ गई?
बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई, क्योंकि बच्चे तो स्कूल में आ नहीं रहे और उनको शिक्षा देना, उनके सेशन को रेगुलराइज्ड रखना, ये बहुत बड़ी चुनौती है।
हम्म।
ये उन बहुत बड़ी चैलेंज।
एक चैलेंज बढ़ के उभरी है कोविड।
और जो ऑनलाइन शिक्षा, क्योंकि पहले तो ये व्यवस्था थी नहीं और इस तरह का कभी कोई प्लानिंग नहीं था, कुछ भी नहीं था।
व्यवस्था नहीं थी, प्लानिंग नहीं था,
एट रेंडम ये हुआ, लॉकडाउन हुआ और तब हमारे मैनेजमेंट ने हमें कहा कि भाई देखो अब ये लॉकडाउन हुआ है, हो सकता है कि एक महीने का हो, दो महीने का हो, आगे भी बढ़ सकता है, पेंडेमिक है, तो जिस तरीके से बढ़ रहा है हम लोगों को तुरंत स्टार्ट हो जाना चाहिए। और थर्ड अप्रैल से, जबकि हमारा सेशन नाइन्थ अप्रैल को स्टार्ट होना था, फर्स्ट अप्रैल से कुछ एक स्कूलों में, सेकेंड अप्रैल को कुछ एक स्कूलों में और थर्ड अप्रैल को लास्टली सारे स्कूलों में ऑनलाइन शिक्षा शुरू कर दी। अब जो टीचर्स हमारे थे उनके सामने चैलेंज था, बहुत बड़ा चैलेंज, कि उनको तो पता ही नहीं था कि कौन सा ऐप है, कैसे इसको यूज़ किया जाएगा।
चैलेंज था, सब कुछ नया था।
उन सबको दो दिन तीन दिन सबकी ट्रेनिंग दे दे के वेबिनार किया, वेबिनार कैसे ज्वाइन करेंगे सबको बताया गया और वो मैसेज कर कर के उनको वीडियो बना के व्हाट्सएप ग्रुप में डाला गया और डाल के फिर उनको ट्रेनिंग दी गई। क्योंकि सभी को बुला नहीं सकते थे, उस समय लॉकडाउन हो गया था और उस समय तो कोई घर से भी नहीं निकल सकता था।
हम्म, लॉकडाउन था,
तो ऐसी स्थिति में बहुत बड़ी चुनौती थी और उस चुनौती में फिर बच्चों को कनेक्ट करना और पेरेंट्स को मोटिवेट करना, फिर हर बच्चे के घर में उतनी संख्या में डिवाइसेस नहीं थी, लॉकडाउन चल रहा था, कुछ मिल भी नहीं रहा था, कोई सक्षम भी अगर था परचेज करने में तो वो कर नहीं सकते थे, क्योंकि उनको सारी दुकानें बंद थी, सब चीज़ बंद था, तो कहाँ से मिलता।
संख्या में डिवाइस है, सारी दुकान
तो उस समय जो लिमिटेड रिसोर्सेज थे उनको बेस्ट वे में कैसे यूज़ कर सकते हैं, वो करने के लिए जितने तरीके से सारे पेरेंट्स के साथ साथ टीचर्स को, आज जो teachers on the verge of retirement हैं, दो साल में रिटायर कर जाएंगे, वो भी आज बहुत ही बढ़िया ढंग से प्रेजेंटेशन बना सकते हैं, जो कभी कंप्यूटर नहीं छुआ था। उन्होंने अपने लाइफ में कभी कंप्यूटर से कोई काम नहीं किया, अब आप प्रेजेंटेशन बना रहे हैं। और इतनी ट्रेनिंग उनको दी गई, इस तरह से उनको मोटिवेट किया गया। तो इसके करने के लिए और बच्चों को बार बार समझाने के बाद बच्चों पेरेंट्स के पास मैसेज कर करके उनको इन्फॉर्म करके मोटिवेट किया गया। फिर भी बहुत बच्चे ऐसे रहे जो जिनके पास डिवाइसेस नहीं रही, या फिर वो विलेजेस में लौट गए और यहाँ पर रह के पढ़ रहे थे, लौट गए अपने पेरेंट्स के साथ विलेज में, क्योंकि यहाँ भी कोई सोल्यूशन नहीं था उनके पास, तो इस वजह से वो वापस चले गए। अब उनको वहाँ पर कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आ रही है, किसी के पास स्मार्टफोन नहीं है, एक ही स्मार्टफोन है और उसमें दो दो तीन तीन बच्चे हैं, तो नेचुरल है कि एक साथ एक ए, सारे नहीं करेंगे, कोई एक ही करेगा।
स्मार्टफोन नहीं है, दो दो बच्चे,
तो इसके कारण भी बहुत कष्ट, बहुत परेशानी हुई लोगों को। फिर भी कोशिश करते हुए इन बच्चों को हर तरह से सपोर्ट करने की प्रयास की गई। इसके लिए जो आम दिनों में जो एफर्ट्स लगता है उससे कई गुना अधिक एफर्ट्स लगाना पड़ा।
अधिक
और कंटिन्यूअस जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं उनको फिर अपनी तैयारी करनी है, ऑनलाइन पढ़ाना और ऑफलाइन पढ़ाना, दोनों में बहुत का अंतर है।
ऑनलाइन पढ़ाना
ऑफलाइन के लिए तो नॉलेज हमारे पास भरपूर है, हम आके लेक्चर दे देंगे, बोर्ड पे लिख देंगे, डायग्राम बना देंगे, डेमोन्स्ट्रेशन कर देंगे, सब कुछ हो जाएगा क्लासरूम के अंदर। लेकिन हमें इस डिवाइस के माध्यम से जाना है और अपने को एक रूम में बैठ के और अब हम बोल रहे हैं, कोई सुनने वाला सामने नहीं है, और वहाँ पर ट्रीट हम ऐसे कर रहे हैं जैसे कि बच्चे हमारे सामने बैठे हैं और हम उनको पढ़ा रहे हैं।
पढ़ा रहे हैं,
तो ये साइकोलॉजी डेवलप करना, ये बहुत बड़ी बात थी। और फिर डिवाइसेस को कैसे यूज़ करेंगे, तो शुरुआत जूम ऐप से किया गया। फिर जूम पे कई तरह के क्वेश्चन आने लगे कि इसमें ये ऐप जो है सो हाँ सिक्योर्ड नहीं है।
क्वेश्चन आने, फॉल्ट टेक्निकल,
फिर उसके बाद हम हमारे यहाँ एक स्नैप होमवर्क है, तो स्नैप होमवर्क को फिर हम लोगों ने फाइनली रखा।
स्नैप होमवर्क,
और स्नैप होमवर्क में भी कई उसके भी बैकग्राउंड में जूम चलता है, जो जूम से वो पावर्ड है। तो हमने कहा कि जूम का जो ये है आईडी पासवर्ड ये यहाँ रिफ्लेक्ट करता है बच्चों के स्क्रीन पे, उसको पहले डिसेबल कीजिए।
स्क्रीन पर।
तो उसके लिए करते करते वो शील्ड लगाया उसके अंदर, तो बहुत दिन लगा उसमें, फिर वो तैयार हो गया। और आज के डेट में केवल जूम लिखा रहता है, जूम का कोई आईडी पासवर्ड नहीं है। तो जब आईडी पासवर्ड रिफ्लेक्टेड था तो बच्चे किसी दूसरे बच्चे को भी शेयर कर देते थे, फ्रेंड्स को शेयर कर दिया। अब वो किसी दूसरे स्कूल से है, वो आके कुछ मिसचीफ कर गया।
मिसचीफ कर लिया। बच्चों की शैतानी वहाँ पे भी दिखी।
बहुत उस शुरुआत, हाँ वो शैतानी भी बहुत शुरू में परेशानी हुई। उन सब चीज़ों में इन पर चेक करते हुए टेक्नोलॉजी को कैसे हम और बेस्ट वे में यूज़ कर सकते हैं, ये एक बड़ा चैलेंज था।
बेस्ट वे में यूज़ कर सकते हैं।
उस चैलेंज को भी बहुत ही मेहनत के साथ उसको रिजॉल्व किया गया, तब जाके फिर ये सारी चीज़ें अप टू डेट हुई।
सर अगर एक बच्चा स्कूल जैसे आता है तो उस स्कूल में घुसने के बाद उसकी क्या क्या मतलब वहाँ पे आपके लिए व्यवस्था उन्होंने आप लोगों ने की है?
जैसे बच्चे स्कूल में आते हैं तो सबसे पहले उनका थर्मल स्कैनिंग होता है।
थर्मल स्कैनिंग होती है।
थर्मल स्कैनिंग के बाद जब वो आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पर फॉगिंग फॉगिंग के लिए लगा हुआ है, वहाँ पर सैनिटाइज़र है, तो वो सैनिटाइज़र फॉग के बीच से वो निकलते हैं।
सैनिटाइजर रूम छो
वहाँ जाएंगे, एक राउंड ऐसे घूमेंगे, थर्टी थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री घूम के और तब फिर बाहर निकलेंगे। पूरे बॉडी को सैनिटाइज़ कर लिया गया, तो ये वहाँ पर स्प्रे हो जाता है। फिर क्लासरूम के अंदर हर मॉर्निंग में पहले उसको सैनिटाइज़ कर दिया जाता है।
सैनिटाइज किया जाता है।
तो हमारे एम्प्लॉयज़ जो ग्रुप डी एम्प्लॉय हैं वो साढ़े सात बजे आ जाते हैं, साढ़े आठ बजे क्लास चलता है। एक घंटे का बीच में गैप है, वो आधे घंटे का समय लगता है चूँकि सारे बच्चे आते नहीं हैं। और वो भी उसमें भी रोस्टर बना हुआ है कि एक बार में कितने बच्चे आएंगे, नाइन से ट्वेल्व तक के ही बच्चे आने हैं।
बच्चे आ सकते हैं।
तो ऐसे भी वो सारा ग्रुप नहीं आता है, बहुत बच्चे तो आते ही नहीं हैं।
आते ही नहीं है।
तो और ये पेरेंट्स के कंसेंट से ही हम बुला सकते हैं। एम एच आर डी का जो गाइडलाइन है, एस ओ पी बना हुआ है, तो उन सभी को पूरी तरह से फॉलो किया जाता है। फिर मास्क लगाना सबके लिए एसेंशियल है, सभी लोग मास्क लगा के रहेंगे, बच्चे भी क्लास में मास्क लगा के रहेंगे, टीचर भी मास्क लगा के जाते हैं, तो सभी लोग मास्क का यूज़ करते हैं, स्टाफ भी मास्क का यूज़ करेंगे।
अनिवार्य है।
और इस के साथ साथ हैंड वॉश के लिए लगा हुआ है, ऑटोमेटिक सिस्टम लगाया हुआ है, उसमें वो हाथ नीचे ले गए, उसमें सोप, लिक्विड सोप आ गया, जाके हैंड वॉश कीजिए, हैंड वॉश करके आइए।
सिस्टम लिक्विड सोप आ गया।
वॉशरूम जाएंगे तो उसके वॉशरूम की क्लीनिंग भी लगातार होती रहती है ताकि वहाँ पर भी किसी तरह का ये नहीं हो।
सैनिटाइज़र रखा हुआ है, कई जगह लगाया हुआ, सेंसर वाली है, उसमें भी हाथ लेके गए आ गया।
मतलब जगह जगह पे है सैनिटाइज़र
हाँ, पूरे चारों बिल्डिंग बिल्डिंग सब तरफ वो लगा हुआ है। तो इस तरीके से जितने भी जो गाइडलाइन है एसओपी के अंदर दिया हुआ और जो गाइडलाइन वहाँ से आया है वो एमएचआरडी से, उन सभी का सीबीएसई का गाइडलाइन है उसी पे बेस्ड, फिर बिहार गवर्नमेंट का गाइडलाइन है, उन सबको लेके जो जो कुछ भी है उसके हिसाब से आएंगे बच्चे, एक साथ भीड़ में नहीं जाएंगे, वन बाय वाई वन एंट्री होगी, सबका थर्मल स्कैनिंग होता है, उसका रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है कि किस हर दिन का उसमें हर बच्चे का एडमिशन नंबर केवल लिखते हैं, नेम नहीं लिखते हैं, एडमिशन नंबर लिखते हैं, क्योंकि बच्चों की आइडेंटिटी हमारे यहाँ एडमिशन नंबर से होती है।
उसको फॉलो किया जाता है। रिकॉर्ड मतलब हर दिन का मेंटेन हो, एडमिशन नंबर
रिकॉर्ड हमारा सारा मिल जाएगा डेटाबेस में। एडमिशन नंबर लिखा और टेम्परेचर लिखा, एडमिशन नंबर लिखा, टेम्परेचर लिखा। तो आ, किसी का टेम्परेचर अगर ज़्यादा दिख गया, 99 क्रॉस कर गया, उनको रोक देते हैं और पेरेंट्स को बुला के उनको वापस कर दिया, इनको ट्रीट करिए या फिर मेडिसिन की ज़रूरत है, मेडिकेशन करें।
वापस कर देता। तो ये एक बड़ा चैलेंज उभरा और तो इसका मतलब बच्चों के मानसिकता पे मतलब क्या इम्पैक्ट पड़ा बच्चों के इम्पैक्ट इस पर?
बहुत बड़ा चैलेंज। देखिए, बच्चों के मानसिकता पे जहाँ तक सवाल है तो बच्चे काफ़ी उसमें काम कर सीख रहे सीखे इससे। और शुरू के दिनों में तो थोड़ा सा बच्चों में था कि अब घर में बैठे बैठे बच्चे डल हो रहे थे।
हम्म।
अभी कुछ बच्चों में ये जो अटेंड कर रहे हैं क्लास तो उनको अब ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। डाउट क्लियरिंग क्लास ही चलता है, लेकिन जो आते हैं यहाँ तो उनको पढ़ा ही दिया गया उस समय। तो जब पढ़ा दिया गया तो बच्चे को ज़्यादा उसका उसी समय ऑनलाइन क्लास भी चलता रहता है। तो
इसका सर नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ा है कुछ बच्चों पर ऑनलाइन क्लासेस का?
हाँ, बिल्कुल होगा ना। जैसे बच्चे अगर सामने आंखों के सामने हैं तो उस समय उनके जो नटखटपन है, जो शरारत वो कर सकते हैं, उसकी वो लिमिट में चला जाता है।
हम्म।
और वो सामने आंखों के सामने रहने से तुरंत डिटेक्ट हो गया तो उनको गाइड भी कर दिया गया, उन पर एक्शन भी हुआ। तो यह एक डिसिप्लिन उनके अंदर जो होता था, जो उससे सिंसियरिटी ज़्यादा होती थी, अटेंटिवनेस बढ़ता था, वो अटेंटिवनेस घर पे बैठ के ये मैं देखने में नहीं आ रहा।
नहीं आ रहा।
उसके कारण क्या है कि जो शिक्षा हम दे रहे हैं, जो क्लास में पढ़ाते थे वो चीज़ वहाँ पढ़ा रहे हैं, लेकिन सारे बच्चे उतने गेन नहीं कर रहे हैं। इनमें जो बच्चे सिंसियर हैं वो बहुत माइन्यूटली उसको पढ़ते हैं और उनका परफॉर्मेंस भी अच्छा है, उनका नॉलेज लेवल भी इम्प्रूव कर रहा।
पढ़ते हैं। अच्छा।
लेकिन ज़्यादा परसेंटेज जो बच्चे हैं उनमें आ, कुछ ऐसे हैं जिनका थोड़ा मतलब डेविएशन होता रहता है बीच बीच में, तो वो डेविएशन अब पहले चैट खुला होता था तो चैट में डाल दिया, कुछ लिख दिया, एक दूसरे को चैट कर दिया, तो वो डिसेबल करके रखना होता है, तो वो डिसेबल किया गया। इस तरह से करते करते जो भी चैलेंजेज आते गए धीरे धीरे सबको लिमिट कर दिया गया। लेकिन है क्या कि उसको डायरेक्ट तो हम देख नहीं रहे और वीडियो सबका ऑन रहेगा तो नेटवर्क इतना स्ट्रांग नहीं होता कि आपका जो ये है सारा वीडियो प्रॉपर वे में चलते हुए आवाज़ बहुत क्लियर चला जाए बच्चे तक। तो उसमें वीडियो उनको ऑफ़ करने के लिए कहा जाता है। जैसे वो वीडियो ऑफ़ करते हैं, या तो उन्हीं के पास नहीं पहुंच रहा है, उनका ही नेटवर्क स्लो चल रहा है जहाँ बैठे हैं, प्लेस टू प्लेस वेरी करता है, तो उसके कारण क्या होता है कि वो वीडियो ऑफ़ हो जाता है। अब वीडियो ऑफ़ हो गया तब वो क्या कर रहा है ये तो पता नहीं। जो सिंसियर बच्चे हैं वो पढ़ते रहते हैं, जो सिंसियर बच्चे जिनकी सिंसियरिटी कुछ कम है तो थोड़ा इधर उधर भी कर लेते हैं। कुछ बच्चे हैं कि बस केवल टाइम पास कर रहे होते हैं, उस समय गेम भी खेलते हैं। ऐसे भी रिपोर्ट्स आए हैं कि उस समय जो है सो मोबाइल पे गेम खेलना शुरू कर देता है। अटेंड कर रहा है, क्लास तो हो गया शुरू, वो अटेंडेंस बना हुआ है, वो ऐप ऑन है, उसको मिनिमाइज़ कर लिया, उसके बाद फिर अपना गेम खोल के गेम।
तो सर सर स्कूल खुलेगा तो आपको लगता है कि जो मोबाइल का जो आदत बच्चों को लग गया है उसका उससे वो उभर नहीं उससे उभर नहीं पाएंगे बच्चे
ये बहुत बुरा आदत लग गया है, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी
जब स्कूल खुलेंगे तो।
उसको पॉजिटिव वे में आ, उनको बहुत मोटिवेट करना पड़ेगा, बहुत समझाना पड़ेगा और उनके पीछे लगना पड़ेगा।
समझाना पड़ेगा।
क्योंकि अभी मोबाइल के साथ दो तरह की बातें हो सकती हैं। एक तो एडिक्शन हो जाएगा, तो उस एडिक्शन में वो फंस गए, उससे निकालने में बहुत कठिनाई होगी।
हम्म।
कुछ बच्चे उससे ऊब जाएंगे तो उसके तरफ देखेंगे नहीं, बहुत हो गया देखते देखते, अब अब इससे ज़रूरत नहीं है।
उब जाएंगे।
तो कुछ का सैचुरेशन पॉइंट आएगा, कुछ का जो है डेविएशन रहेगा। वो डेविएशन वालों को राइट ट्रैक पर लाने में बहुत कठिनाई होगी, बहुत मेहनत करना पड़ेगा।
अब बोर्ड्स वाले जो बच्चे हैं, जो बोर्ड्स एग्ज़ाम अगली साल देंगे, जो इस साल अपकमिंग से, उनके साथ ज़्यादा प्रॉब्लम
हम्म हम्म हम्म। प्रॉब्लम बहुत है। उनके प्रिपरेशन से तो खास करके मैं संतुष्ट नहीं हूँ कि सारे बच्चों के प्रिपरेशन से जो ऐसे आम तौर पे होना चाहिए था, रेगुलर चलने पे जो लेवल होता, उस लेवल से नीचे आ रहा है।
रेगुलर जब स्कूल चलता था
आज के डेट में ऑनलाइन हम टेस्ट भी लेते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन ऑनलाइन है, वो घर पे दे रहा है टेस्ट, उसकी ऑथेंटिसिटी नहीं रहती है।
वो घर पे दे रहा है,
सिंपल सी बात है, एकदम क्लियर कट कि उसकी ऑथेंटिसिटी नहीं रहती। तो ये हर एक अधिकतर बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं, जबकि पता है कि क्लासरूम में उनका परफॉर्मेंस सही नहीं है।
मार्क्स लाते हैं, सही थे।
तो फिर इतना अच्छा मार्क्स आ गया तो कहीं ना कहीं उसमें अनफेयर हुआ है। अब घर में बैठे हैं, एक डिवाइस पे बैठ के एग्ज़ाम का काम कर रहे हैं, दूसरे डिवाइस से सर्च कर लिए।
एग्ज़ाम दे रहे हैं दूसरे डिवाइस। तो इसका इफ़ेक्ट ये मान सकते हैं कि एग्ज़ाम मतलब जो बच्चे जो हैं उन पे आ, ये क्या बोले उसमें सब भूल गए। अच्छा मतलब ये नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है इसका।
नेगेटिव इम्पैक्ट है ऐसा कि उसमें क्या है ना कि जैसे जिन बच्चों बच्चों को तो गाइड स्कूल में किया ही जाता है और ऑनलाइन भी किया जा रहा है और उनको मोटिवेट करने की कोशिश की जा रही है। बहुत बच्चे मोटिवेटेड भी हैं।
कोविड का मतलब जो वो अटैक है वो डायरेक्ट बच्चों के मेंटालिटी और उसके स्कोर पे पड़ा है।
हाँ बिल्कुल, उसके तो नॉलेज लेवल पे तो पढ़ ही रहा है। इसके साथ साथ उनके मैं जो मानसिकता है उस पर भी उसका प्रभाव पड़ रहा है।
हम्म। प्रभाव पड़ रहा है।
क्योंकि वो जो है वो कंटिन्यूअसली बंद पड़े हैं तो उनके फिजिकल एक्टिविटीज़ कम हो गई हैं। उसके कारण जो शार्पनेस होना चाहिए, जो एक्टिवि एक्टिवनेस होनी चाहिए, वो घटता जा रहा है।
शार्पनेस होना चाहिए।
उससे इनका ज़्यादा काम कर रहे हैं मोबाइल पे या लैपटॉप पे, ऑनलाइन ही सब कुछ हो रहा है, तो वैसी स्थिति में उनके आँखों पर भी प्रभाव पड़ रहा है, तो मेडिकल भी इश्यूज़ आ रहे हैं उससे।
एक कॉमन इश्यूज़ होते हैं जो कि स्कूल में वो फ़ीस के रिलेटेड स्कूल प्रॉब्लम फ़ीस के रिलेटेड होते हैं। दूसरी प्रॉब्लम होती है कि उनके पेरेंट्स जो है कॉमन इश्यूज़ क्या आते हैं?
देखिए, पेरेंट्स का कॉमन इशू ज़्यादा कुछ नहीं है। कॉमन इशू जो आते हैं वो है कि बच्चे के सेहत पे प्रभाव पड़ रहा है, सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे पहला पॉइंट ये आता है कि पहले हमने सिक्स पीरियड्स का क्लास लगाया था, फिर घटा के फाइव पीरियड किया और छोटे क्लासेस को थ्री पीरियड और फोर पीरियड्स में डाला कि उनको उस हिसाब से ही जितना जो मेन सब्जेक्ट्स हैं, ऐसे तो और भी सब्जेक्ट्स हम पढ़ाते हैं, तो English, Hindi, math, science, social science, ये जो फाइव सब्जेक्ट्स हैं और फाइव क्लास से लेके ऊपर,
सबसे थ्री पॉइंट फोर
हाँ, थोड़ा बैलेंस करना एक घंटा और।
हाँ, तो उसमें आपको जो है क्या करना है, तो फाइव क्लास के ऊपर संस्कृत भी जुड़ना तो छः सब्जेक्ट हो गया। तो वहाँ हिंदी संस्कृत को हमने तीन तीन पीरियड दिया वीक में और फाइव पीरियड्स में उसको एकोमोडेट किया, तो करके और हर एक पीरियड के बीच में ट्वेंटी मिनट्स का गैप दिया। थ्री पीरियड्स के बाद थर्टी मिनट्स का गैप दिया रिसेस के नाम पे कि थर्टी मिनट्स के बाद फिर अब बच्चे आएंगे ताकि थोड़ा रिलैक्स हो जाए, कंटिन्यूअसली वो उसमें उससे बाहर निकल जाए।
उसमें से नहीं।
फोर्टी मिनट्स का क्लास शेड्यूल होता है, फोर्टी मिनट्स ऐप भी देता है टाइम, वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा, आप आगे बढ़ नहीं सकते हैं। जैसे अभी मैं बोल रहा हूँ तो लगातार तो उस समय कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सारी चीज़ें उसमें है। फिर भी जो इश्यूज़ हैं वो है हेल्थ का, बच्चों के आँखों पे प्रभाव पड़ रहा है, उनके मस्तिष्क पे प्रभाव पड़ रहा है, फिर कुछ बच्चे जो है उससे कुछ समझ नहीं पा रहे हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, ये इश्यूज़ आ रहे हैं। फ़ी वगैरह को लेके थोड़ी बहुत इश्यूज़ तो आई, जो स्कूल ने उसकी व्यवस्था कर दी कि जिसको जब होगा तब फ़ी जमा करना, तो छोटे छोटे स्लॉट्स में आप फ़ी जमा करते जाइए, एक साथ बड़ा फ़ी मत जमा कीजिए।
तो फी जमा करना।
तो ये सारी चीज़ों को करके स्कूल ने उसका रिजॉल्व किया। लेकिन स्कूल के पास भी समस्या है ना, फ़ी ही उसका source of income है, मीन्स रेवेन्यू जनरेट होता है उसी से, और रेवेन्यू के उस रेवेन्यू से सारी की सैलरी बननी है, तो हमें तो सैलरी भी जो है वो स्लैश करना पड़ा कि भाई अभी आपको सिक्सटी परसेंट दे रहे हैं, फोर्टी परसेंट हमारे पास ये आपका लाइबिलिटी रहेगा।
source of इनकम है, उसी से। स्लैश के करना,
जैसे जैसे फंड रेज होगा, जब सफिशिएंट फंड होगा तो फिर ये रिलीज करेंगे।
वैसे वैसे आपको मिलेगा। तो यहाँ पे केवल स्टूडेंट से ही प्रॉब्लम नहीं, सब दूसरा प्रॉब्लम टीचर्स के सैलरी पर भी पड़ा,
हाँ हाँ, बहुत, और बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस में तो डीएवीज में तो एनी how हम लोग उसको मैनेज भी कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे इंस्टीट्यूशन में तो टीचर्स को ही हटा दिया लोगों ने, और छोटे छोटे जो स्कूल्स थे वो तो बंद भी पड़ गए, क्योंकि बच्चे आ नहीं रहे, पेरेंट पैसे नहीं देंगे, स्कूल चलेगा कैसे, तो टीचर्स को पेमेंट कहाँ से होगा, स्कूल कैसे चलेगा, डेली स्कूल जब चल रहा है तो उसके ऊपर एक्सपेंस।
मैनेज कर लेते हैं। हम्म। स्कूल चलेगा कैसे? तो केवल ये स्टूडेंट की समस्या नहीं, ये टीचर्स के में भी समस्या हो गई।
सबकी समस्या है, not a single, सब के सब, पूरा सिस्टम समस्या से घिरा हुआ है।
single. तो एट लास्ट हम ये आपसे जानना चाहेंगे और हमारे चैनल के माध्यम से हम ये कहेंगे कि जो बच्चे जो शो देख रहे हैं हमारा, उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
बच्चों को बहुत ही इस इस समय अपने आप को बैलेंस करने की ज़रूरत है, अपना फोकस स्टडीज़ पे डालने की ज़रूरत है। फिजिकल एक्टिविटीज़ के रूप में आ, जैसे योगा कर सकते हैं, कुछ मेंटल आसन कर सकते हैं, इससे थोड़ा उनका फिजिकल एक्टिविटीज़ भी हो, ये एसेंशियल है। पेरेंट्स को चाहिए कि इनके लिए बच्चों को प्रेरित करें, और पेरेंट्स अपने बच्चे को वो माहौल जो भी बना सकते हैं, दे सकते हैं, वो उनको ज़रूर दें। उनके फिजिकल एक्टिविटीज़ और मैं स्टडीज़ दोनों साथ साथ चलें, तब ये बच्चे आगे बढ़ेंगे। और धैर्य रखना बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है।
जब वो पेशेंस रखेंगे तो आगे अच्छा होगा। और हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग रखनी चाहिए, निगेटिविटी को दूर कर देना चाहिए, क्योंकि इसका निगेटिव इम्पैक्ट जो हमारे ऊपर आ रहा है, जो निगेटिविटी इसकी है, उससे हम ग्रसित हो रहे हैं, उससे निकलने की कोशिश करनी है और ख़ुद को सेफ रखने के लिए हमेशा प्रोटोकॉल्स का फॉलो करना एसेंशियल है। कोविड के जो प्रोटोकॉल्स हैं उसको फॉलो करें, चाहे वो बच्चे हों, पेरेंट्स हों, टीचर्स हों या समाज का कोई भी व्यक्ति हो, सबको वो रखना चाहिए कि मास्क पहनना है तो मास्क पहने और उसमें एक्टिविटी करनी है तो उसमें जो डिस्टेंस मेंटेन रखना है ये करें।
मेंटेन करना।
मार्केट में जिस तरीके से लोग चलते हैं उससे बचने की कोशिश करनी चाहिए। कोविड कुछ भी है, एक पेंडेमिक है और उससे पूरा विश्व त्रस्त है और ये किसी के बस की चीज़ नहीं है। तो इसको आज न कल सुधार सुधरेगा जब तक उसका <coughs> वो नहीं आता। जब आ जाएगा वैक्सीन, मेडिसिन्स बन आ जाएंगे, फिर ये भी कंट्रोल होगा, लेकिन तब तक तो हमें बहुत सतर्क रहने की आवश्यकता है।
तो आपने सुना कि एक स्टूडेंट लाइफ से जो प्रिंसिपल की जर्नी थी, जो के के सिन्हा सर से आपने सुना, और, और अब और आप आखिर में आपने ये भी सुना कि एक स्कूल में क्या-क्या प्रॉपर मैनेजमेंट है कोविड को लेके और क्या-क्या समस्या आती है स्कूल में स्टूडेंट को लेके, और जो मैनेजमेंट जो होता है उसको कैसे देख रेख किया जाता है और जो बच्चे आते हैं पढ़ने उनको कैसे देखभाल किया जाता है स्कूल में। तो मैं कुमार शानू अब आपसे लेता हूँ अलविदा और मिलेंगे एक अगले एपिसोड में अगले शख्सियत के साथ। इसी के साथ नमस्कार।